जैशी राम बच्चो आज हम 11th class periodic classification of element जो 3rd chapter है इस से लिए कुछ previous year जे ही questions करेंगे अगर आप हमारे साथ लगाता जुड़े हो तो आपको पता होगा कि हमने अब तक इस chapters के में टॉपिक्स आयनेशन थेल्पी एलेक्ट्रो नेगिटिविटी के वो topics समझे हमने उसके बाद हमने question भी करा था एक बात के और विश्वास हो है कि हम जो बट रहे हो more than enough है अपनी NCRT को ढंग से करते रहो तो अगर तुम्हारा concept strong है तो उसके पाद जाए का question हो चैनिट का question हो अटकने वाला नहीं है देखो बच्चो पहला question जो मैंने लिया है वो question क्या है in the long form of periodic table the valence cell electronic configuration of 5s to 5p4 5s to 5p4 correspond to the element present in देखो पहली बात तो यह पी में जा रहे है यह पी में जाने का मतलब क्या होता है पी में जाने का मतलब यह पी ब्लॉक है और पी ब्लॉक जो हुआ करते हैं वह तुमने पढ़ा हुआ है कि जो पी ब्लॉक के एकालने के लिए पी ब्लॉक में क्या करना होता है एंके एस में जितने एलेक्ट्रोण है एंके पी में जितने एलेक्ट्रोण है उनको यह को सोला है और पीरे पांच है ऐसा कोई option है हाँ जी सी ऑप्शन है ग्रुप सोला पीरेड पांच चीक है बई नॉर्मल सा कोशन है और तुम देख रहे हैं जेए मिन में आया हुआ है पहले कोशन ही कि अगले कोशन कर रहे हैं तो कोशन के प्रीएशन थेलपी ऑफ टूआलेमेंट ए न बी ठीक है एलिमेंट एकी फर्स्ट आइंशन थल्पी देख रही है 899 तुम देख रहे हूं सेकिंड की देख रहे है वन सेवन फाइट सेवन ठीक है अब थार्ड वैल्वी देख रहा हूं सेकिंड की सत्रा सु सत्तावन है वन सेवन फाइट सेवन फर्स्ट की सेकिंड आइंशन थल्पी सत्रा सत्तावन है अब थार्ड आइंशन थल्पी देख रहे हैं उसके कितनी है 14847 कितने गुने का फरका गया कितना ज्यादा टाइम्स बढ़ गया अब देखो पहली और दूसरी को कंपेर करो 899 से 1757 हुई ये 14847 यह पता है किसीज का मतलब इस चीज का मतलब देखो एक्जामपल यह रफ बर का इक्जामपल है यह जैसे मैगनीशम है अब मैगनीशम क्या है वनने स्टू टूँ तू पी सीक्स थरी एस टू ठीक है अब एक लेक्ट्रों निकल गया होगा ठीक निकल जाएगा दूसर सबस्केळी लिचाम हरे सबस्क्राइब मंगरे मंगनेशियम सतोप्रक्रण निकल पाहिए तो कहा एक से निकले रूपर से स्टेवल वह कश्रीन से यह Captain यहां से निकलने के लिए बहुत ज्यादा वह एनरजी मांगेगा और इसी प्रकार से वह एनरजी तुम देख रहे हो उसने स्टेवल कॉंट्रिक्शन एक्वाइड कर लिए ठीक अब बी का डाटा भी पढ़ लेते हैं बी में क्या लिखा हुआ है एट थर्टी सेवन ठीक है चोदा सो पचास ठीक है अब चोदा सो पचास से बाद में फिर इसमें बहुत ज्यादा बढ़ रहे सत साथ जार साथ स सेवन ठाउजन सेवन ठीक है तो यह भी मेरे को सेम लग रहा है अब यह आप्शन पढ़ते हैं तो पूछना जाता है ठीक है विच आफ फॉलंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट बोथ एन भी बिलॉंग स्टू ग्रूप टू से तो बिलॉंग कर रहे हैं तो ग्रूप टू से तो बिलॉंग कर रहे हैं क्योंकि मैंगनेशियम ग्रूप टू का है मैंगनेशियम कुछ ऐसा ही करेगा ठीक है अच्छा यह देखने के बाद मुझे सी और डी को तो गलत कर देना थी यह क्यों देखो दिया है विलॉंग टू ग्रूप वन आगे मुझे देखने की जिरती ग्रूप बन के तो है नहीं मुझे दिख गया बहाँ दो एलेक्ट्रों निकलने के बाद तीसे लेक्रों बहुत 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 आप आया तो इनका आउटर मुचन में डोएट्ट्रों होना ग्रूप टू की निशानी है वह बेरेलियम मैंगनेशियम कैल्शिम स्टॉंट्य में वाले के निशानी है ठीक है जी ओके तो ए और भी में सही कोई आंशर होगा अप सुनते है तो बोट एन भी बिलॉंग सुग्रूप ए ऑप्षिन पड़रों में वेरेज एक कम्स बिलोटू भी ओके दूसरा क्या है बोट एन भी बिलॉंग सुग्रूप टू अच्छा यहां तक ठीक है वेर्ज बी कम्स बिलॉंग कम्स बिलोटू ए देख बच्छो हमने यह पढ़ा हुआ है जैसे मैं वह सेकिंड रूप लिग लिए तो हमारा ठीक है अब हमने यह पढ़ा हुआ है कि ऊपर से नीचे जाते वक्त देखो पहली बात तो यह तो क्लियर हो गई है कि पहला अक्षर तो दोनों का समाने ग्रूप टूमें से तो हैं यह आप मुझे यह बताने है यह उपर है या भी उपर है हमने यह नीचे आते आते साइज करता है वह इंक्रीज करता है साइज इंक्रीज करता है तो आयनेशन थेलफी डिक्रीस करती है तो नीचे वाले के अनिचे अन्य पी नीचे आना चाहिए तो आप्शन कौन सा हुआ वी ओप्शन हो गया बोत अगा बी बिलॉंग चु गुरुप 2 वेरस बी कम्स ब्लॉंग थो कम स्विलोग टूए देखो साथ जो पहली आई अनिशन थनप्य एक वह एक वह एक नाइन्टीन लेकिन बीगी कितने हैं इसका प्यासिस की कम लग स्विटी नीचे आएगा यह उपर होगा तो भाई ये एक कोर कोशन था हमारा हमारे तरफ से तुम्हें जेए में का और ऐसे कोशन कर रहे हैं सारे के सारे ठीक है चलते रहो आगे जलते हैं चलो बच्चों आग्ला पूशन करा रहो है इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगरेशन विद दा हाइएस्ट आइनेशन एंथल्पी नियोन 3S2 3P1 मतलब क्या नियोन तो वह दस एलेक्ट्रोन होते है तो मैं यह कहना जाता है नियोन 3S2 3P1 का अलब यह है इसके साब से कि 1S2 2S2 2P6 जहां तक तो नियोन हो गया यह 3S2 3P1 तो मे बता रहो हो मैं सब्सक्राइब ठीक है और अगले वाला उसमें 14 एलेक्ट्रोन के टूटर मलाके ठीक है जी और अगले वाले 15 एलेक्ट्रोन है सी में ठीक है लो सुनो देखो बच्चो ध्यान से देखना इसको अब हमने यह पहले पढ़ा हुआ है कि ऐसे जाते वक्त ऐसे चाहिए अनाते वक्त ऑनाइशन इन्तरी जो ऊती है वह इंक्रीस करती है ठीक साइस उड्स करते और जांचन इंतल्पी क्या करती वह इंक्रीश कटिय करती अब देखो जहाँ पर क्या क्या है क्या क्या trouty यहाँ पर एक बंदा र Whilean आ तेर experien projections वा प्रक्यों और अगला जो ह सब्सक्राइब कर देखो सी योटी में तर दिख जाएगा सी का यह सू 3P3 और डी का फॉर स्टू 4P3 तो जो डी है वो फॉस्फोरस के नीचे वाला बन्दा है नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर से लिक तो तुम इसके आउटर मुष्ट कॉन्फिजिन समसे यह सेम ग्रूप के वह त्रीपी त्रीए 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 अब आपने यह भी बढ़ाए तरा इस याथ बढ़ती है तो सब्सक्राइब किस्क्राइब यह फॉस्फोरस की मतलब आंसर सी चलो नेक्स कोशन कर रहे है दियान से देखो चलो भई नेक्स कोशन देख रहे हैं क्या रहें आइनिक रेडियस और इन आम्स्ट्रॉंग और टू माइनस एफ माइनस अच्छा ठीक है इन्होंने क्या करता तीन रेडियस दे रखिए हैं क्याने बताओ नाइट्रोजन के आइन की कौन सी औक्षिन के आइन की कौन सी है तो यार हमने ना पहले भी एक पूरे की पूरी पूरी क्लास लीति आइटोमीक रेडियस और आइनिक रेडियस की उसमें मैंने समझाया था कि जो साइज होता है किसी भी एटम का या आयन का वो डारेक्ली परपोर्शनल टू लंबर ओफ एलेक्ट्रों ए देखो तो इसमें भी दस इलेक्ट्रों है क्यों साथ इलेक्रों होते हैं ती इस ने ले लिए इसमें भी दस इलेक्ट्रों है क्यों आट इलेक्ट्रों होते हैं दो है रखें फूरुण कोन चोश्वच लe china करेगा सबसे कम उसकाशाइज ज्यादा जिन सबसे कम उसका साइस जड़ा तो नइट्रोजन का साइस सब से जधा होगा उसके बाद उसके बाद फ्लोरीन के निकाल सकते हैं तो नाइट्रोजन वाला उक्सिए मैच कर लो। cured सब से आधा कहां पर लिखा हुआ है और फिर फ्लोरीन का उससे आंसर आ जाएगा ठीक है साथ साथ एक और कोशन भी कर लेते हैं नेक्स कोशन भी आई तिंग आ गया होगा और हां जिसको यह वाले टॉपिक में कोई दिक्कत है तो हमारी इसी प्लेयलिस्ट में इस चीज़ के उपर एक पूरी की पूरी वीडियो पड़िए उसको जरूर देखें अच्छा जी अगला कोशन देखते हैं विच ओफ दा फॉलेंग हैस दा हाइस बॉलिंग पॉइंट क्रिप्टन जिनॉन हीलियम और नियोन शाय तुम्हें पता होगा यह सारे के सारे अथारवे ग्रू रंगीन यहीं बड़ा हुआ ना अठारवा ग्रूप हीलियम नियोन आरगन क्रिप्टन जिनॉन रेडन और हमें यह भी पता है कि उपर से नीचे आते वक्त क्या होता है ऑटामायक मास बढता है और जिसका यह बडलीग पॉइंट सबसे श्थे नीचे आते वडरद सब्सक्राबन पर जाते हैं तो यह दो चैन यह भी क्या थे दोनों के दोनों प्रिवेस यहीं के थे आगे करते हैं एक दो उठाते हैं ठीक है देखो बच्चो अगला कोशन जहांत से पड़ो विच ओफ फॉलइंग रिप्रेजेंट दा करेक्ट और रॉफ इंक्रीजिंग फर्स्ट आइनेशन एंथेल्पी फोर कैल्शम बेरियम सलफर स्लेनियम एंड आर्गन ठीक तो कोशन करने से पहले थोड़ा सा अपना होंवक कर लेते हैं हमने यह पड़ा हुआ है कि ऐसे आते वक्त आइनेशन एंथेल्पी जो होती है वह इंक्रीज करती है प्रियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट और आइनेशन एंथेल्पी जो होती है वह डिक्रीज करती है ठीक तो इन में से तुम्हें एक बंदा देख रहे हो आर्गन तो आर्गन की तो सबसे ज्यादा होगी और अब चारों ऑप्शन देखो आर्गन को उसने सबसे ज़्यादा ही लिखा हुआ हर केस में पहले ग्रूप जयादा होगी नीचे अधर कम होगी सबक्रीज के तो हमारे सबसे ज़्यादा कौन निश्याद तो इनने का मेरे सबसे चारों मैंने आर्गन नहीं डाले है तो तो ऑप्शनी खत्रम हो गया ठीक है आरगन को अब उसका देखो कैल्शियम बेरियम सलफर सलेनियम अब अगर तुम इनके ग्रूप नमबर याद है अंदाज है गुरूप का तब ही कर सकते कैल्शियम और बेरियम सेकिन ग्रूप बेटा मांगे कार सेंट्र अगरोल बाप रोए यह शेकन ग्रूप है और और कोंसा कोंसे ग्रूप की सलफर सेलियम सोलवा ग्रूप उस से टीपो तो धबात आति है यह अपक्र यह मारे सब के यह जो फुली जाऊंट और इन में से गुर्प के एलिमेंट कि एनेशन तलफी जाद होगी तो सबसे जादा होगी तो आर्गन के बाद यहां पर लिखाऊ है वही आंसर है अब आर्गन के बाद सब्सक्राइब यहां से यहां जाते वक्त बढ़ेगी क्लियर है तो सबसे जाद होगी तो सबसे जाद होगी तो सबसे और एक ऑप्षन ति रखके कुण सा ठीक है चलो बढ़ रहे हैं अगले कोशन की तरह बढ़ रहे हैं उम्हीरा तुभी समझ में आ अब बाद से अपनी चीज तुम्हें पता है सारे तुम कंसेप्स को समझ नहीं कोशिए तो जैए मेंस तक के वेश्चन जैए मेंस तक और नीट के तो कोई नहीं अराम से हो जाते है बस तुम्हें एक टार्गेट सेट होने चीए कि हम हम इतना करना है हमें पहले इस्टेप बाइस से पढ़ना है सीधा यह नहीं कि मुझे नीट पर साथ सुविस मारने स्टेप बाइस चलना पहले मुझे सेलेक्शन की तरफ चलने फिर मुसके वाद मेरिट की तरफ चलना कोशी जग कुस दिनों के अंदर मैं तुम्हें स्ट्राटीजी के क्लास जरूर दूंगा तुम्हें ठीक है अगले कोशन की तरफ चलने ध्यान दो देखो बच्छों अगला कोशन पट रहे हैं कोशन है विच ओधा फॉलेंग ऑडर्स प्रेजेंट करेक्ट सिक्वेंस ओफ इंक्रीजिंग बेसिक नेचर इंदा गीवन ओक्साइड तो यार आधन देखो मैंटले करेक्टर ऐसे आताव डिक्रीज करता है जो पहले गुरुप के मैटल वह जो पहले गुप के अलिमेंट एलकली मैटल नाम उनका यकली मैटल है आगरी वाले है लो जन इनट गैसी सिस तो भाई मैटली करेक्टर किसका अच्छा है इनका या इसका ऐसे जाते वक्त बेसिक नेचर भी डिक्रीज करेगा एक बात क्योंकि मैटल ही जो होते हैं बेसिक बनाते हैं ठीक और नॉन मैटल जो मैटलिक नेचर होता है वह नीचे आता है इंक्रीज करता यह भी बढ़ा हमने तो बेसिक नेचर भी ऐसे जाते वक्त इंक्रीज करेगा इ ने ओक्साइड का बताया है ट्वेल्थ क्लास के अंदर पी ब्लोक के अंदर हाइड्राइड के बीशिक ने चलाते हैं उसमें मत लगा देने यह उसमें तो उल्ठा हो जाते हैं फिर को वह जी गलत पढ़ा दिया यह यह जा इक साइड जिमित नेचर ऐसे आइसे आतना बेशि के सब्सक्राइब तो एक देख लोगद हो रहे है तो तो पहले दूसरा ग्रूप यहां बताने की जूरत है एल्यमिनियम का बेसिंट सबसे कम होगा फिर मेंगनीशियम का फिर ₹ lesson नीचे अधर बढ़ जाएगा किस तरह के चप्र को करां किस तरह को डील कर आपने हमने पहले सारा कहा सारा जो भी सब्सक्राइब अंदर topics उनको समझाया, उनसे questions कराए, NCI questions कराए, उसके बाद अब मैंने तुम्हें क्या कराया यह previous चैस के जही questions है, इसी प्रकार की और updates के लिए, classes के लिए, इसी प्रकार की और topics के लिए भीया, हमसे जल से जल दी जाल संक्या में जूड़ जाओ, और जिन्हों ने अब तक चैनल को subscribe कर लो, इस तरह की classes आती रहेंगी, तुम्हें पूरा का पूरा schedule, description box में डाल दिया आता है, कि किस दिन कौन सी class आने का date है, day है, ठीक है जी, फिर मिलते हैं बच्चो, जैश्री राम